Everyone, welcome back to Myseries classes. तो स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Myseries classes पे। सो, आज है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई और फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे हम सारे डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please do comment, like, share and subscribe Myseries classes. So let's start. First question है, किस देश ने भारतीय सेना को भारतीय सेना को चिनूक हेलीकॉप्टर सौंपे हैं? तो चिनूक हेलीकॉप्टर किस किस कौन से देश ने सौंपे हैं हमें? बोइंग ने। ठीक है, किसने? बोइंग ने। बात करें इसके बारे में कि बोइंग ने भारतीय वायुसेना को सौंपे चिनूक हेलीकॉप्टर। बोइंग इंडिया ने पुष्टि की है कि 22 अपाचे हमले हेलीकॉप्टर और 15 चिनूक चॉपर्स के अंतिम पांच को भारतीय वायुसेना को सौंप दिया गया है। सो, वैसे ये क्यों लेते हैं, किसी दूसरे से हेलीकॉप्टर क्यों लेते हैं? क्योंकि जि, जिस हेलीकॉप्टर में, जिस हेलीकॉप्टर या जिस चॉपर्स में अच्छी फैसिलिटी हो, संचार की अच्छी, लाके दूर संचार की अच्छी फैसिलिटी हो, अच्छे सारे वेपन्स हो, तो जो भी चीज़ें अच्छी होंगी, जो भी चीज़ें अपग्रेडेड होंगी, इसलिए उसको लेते हैं ताकि वो उसका प्रॉपर यूज़ कर सकें। अगर कोई लड़ाई हो रही हो, कहीं किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो, उसमें उनको ऐसी चीज़ें चाहिए होती हैं। ठीक है, सो कोई भी देश हो, भारत ही नहीं, कोई भी देश हो, अगर अगर उसको अपडेटेड चीज़ें मिलेंगी तो वो ख़रीदती हैं। ठीक है, सो ये है first news. Let's discuss another one. हमने डिस्कस करा है बोइंग को। बात करें हम सिंगापुर की, ब्रिटेन की और वेस्ट इंडीज़ की। आपको पता है हमारे ऑप्शंस भी Current Affairs से होते हैं। सो हम बोइंग को डिस्कस कर चुके हैं। सिंगापुर, ब्रिटेन और वेस्ट इंडीज़ से क्या Current Affairs बनते हैं देखो। सिंगापुर से जो Current Affair बनता है हाल ही में वो ये है ली हेशियन लूंग। नाम याद रखो, ली हेशियन लूंग अभी क्या बने हैं? सिंगापुर के प्रधानमंत्री बने हैं। बस इतना है। अभी आम चुनाव हुए हैं वहाँ पे और इनके जो पार्टी है वो जीत गई है और सिंगापुर के प्रधानमंत्री बने हैं कौन? ली हेशियन लूंग। ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन में ब्रिटेन है और ब्रिटेन से क्या न्यूज़ है? ब्रिटेन में दूसरा सबसे बड़ा विदेशी निवेशक देश है भारत। सो जो एफडीआई होती है, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, उसके अंदर भारत 120 परियोजनाओं में निवेश किया है। 2019 में यूके में 5429 नए रोजगार सर्जन कर यूएस के बाद प्रत्यक्ष विदेशी निवेश मीन्स एफडीआई का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बना है। ठीक है, तो ब्रिटेन के लिए भारत बहुत इम्पोर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट डिस्कस करते हैं लास्ट ऑप्शन को, वेस्ट इंडीज़ को। तो वेस्ट इंडीज़ ने हाल ही में पहला क्रिकेट टेस्ट मैच जीता है। वेस्ट इंडीज़ ने कोरोना वायरस प्रकोप के बाद खेल की वापसी के बाद पहले टेस्ट में मेज़बानी इंग्लैंड को हराकर पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच जीता। ठीक है, वेस्ट इंडीज़ ने अपनी दूसरी पारी में हाथ में चार विकेट के साथ 200 रन की जीत के लक्ष्य का पीछा किया। सो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी इतना इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में वेस्ट इंडीज़ ने पहला क्रिकेट टेस्ट मैच जीता है। Let's move on the question number two. तो क्वेश्चन नंबर टू है, हाल ही में भारत ने किस देश के लिए सूखी मिर्च भेजी है? तो हाल ही में भारत ने बांग्लादेश के लिए सूखी मिर्च भेजी है। कहाँ से? आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश में कौन सी जगह है, देखो डिस्कस करते हैं इसको। देखिए, हाल ही में Railway ने बांग्लादेश भेजी है सूखी मिर्च। पहली बार भारतीय Railway ने आंध्र प्रदेश से सूखी मिर्च के साथ बांग्लादेश बेनापोल के लिए देश की सीमाओं से परे विशेष पर्सनल ट्रेन लोड की है। आंध्र प्रदेश की गुंटूर, देखो ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट है, गुंटूर और इसके आसपास के क्षेत्र में मिर्च की खेती के लिए प्रसिद्ध है। बहुत अच्छी, बहुत क्वालिटी मिर्च पैदा होती है वहाँ पे, उत्पादन होता है। स्वाद और ब्रांड विशिष्टता के लिए कृषि, इस कृषि उपज की गुणवत्ता अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है। सो नेक्स्ट, हमने डिस्कस कर लिया बांग्लादेश को। जैसे बात करते हैं बाकी ऑप्शंस के बारे में, तो रूस अभी हाल ही में न्यूज़ में क्यों है? देखो सबसे पहली बात, रूस ने हाल ही में एक ह्यूमन ट्रायल, एक वैक्सीन है कोविड नाइन्टीन के लिए बनाई गई है, उस पर ह्यूमन ट्रायल का पीरियड कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, किसने करा है सबसे पहले एक वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल पे कंप्लीट किसने करा है? तो ये करा है रूस ने। ठीक है, सो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। अगर ये चीज़ अगर रियली प्रूफ हो जाती है कि ऐसा हो चुका है तो कोविड नाइन्टीन की दवा बन चुकी है परमानेंटली। बात करें अमेरिका की, तो देखो अमेरिका अभी दो चीज़ों से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अमेरिका एक तो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि बहत्तर हज़ार S I G seven one six assault rifles, assault rifles अमेरि भारत खरीदेगा अमेरिका से। ठीक है, एक तो ये इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। ठीक है, सेकंड, कल मैंने आपको बताया था कि अमेरिका ने यूरोप के बाद, अमेरिका ने यूरोप के बाद किसकी फ़्लाइट्स, जो पाकिस्तान की फ़्लाइट थी उनको बैन कर दिया है। क्यों कर दिया है? अभी वो फ़्लाइट्स को अलाउड क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि उनको सिक्योरिटी रीजंस है और वो कहते हैं उनके पास फेक लाइसेंस है पायलट के पास। तो आपको अमेरिका का पता चल चुका है। अब बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया ने हाल ही में हांगकांग के साथ, किसके साथ? हांगकांग के साथ क्या किया था? हांगकांग के साथ एक प्रतिरोपण संधि थी, उसको कैंसिल कर दिया। जैसे अगर हांगकांग के बंदे ऑस्ट्रेलिया में हैं तो वो उनको यहाँ भेजते थे, हांगकांग भेजते थे ऑस्ट्रेलिया वाले को तो, और जो ऑस्ट्रेलिया के बंदे हांगकांग में हैं तो वो उनको वापस यहाँ भेजते थे। ये प्रतिरोपण संधि थी। ठीक है, ये लोग कुछ लोगों को यहाँ भेजेंगे तो इनके बदले में ये लोग इनको कुछ भेजेंगे यहाँ पे। ठीक है, बट हाल ही में क्या हुआ है, इन्होंने इसको कैंसिल कर दिया है। किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में चौबीस हज़ार मजदूरों को रोजगार सेतु के माध्यम से नौकरी मिली है, यह किस राज्य की सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो देखो, जब रोजगार सेतु लॉन्च किया गया था तब भी मैंने Current Affairs में आपको पढ़ाया था कि हाल ही में किस राज्य द्वारा रोजगार सेतु ऐप लॉन्च किया गया है। तो ये किसके द्वारा किया गया था? मध्य प्रदेश द्वारा। मध्य प्रदेश में पहले से ही रोजगार सेतु पोर्टल के माध्यम से चौबीस हज़ार से अधिक प्रवासी मजदूरों को स्थायी रोजगार मिला हुआ है। इसमें 79.5% पुरुष हैं और ट्वेंटी पॉइंट, ट्वेंटी पॉइंट फाइव महिलाएं हैं। लगभग तीन लाख पचपन हज़ार प्रवासी मजदूरों को जॉब कार्ड तैयार किए गए हैं। इसके साथ ही मनरेगा के तहत एक लाख एक lakh eighty nine thousand nine hundred and fifty nine प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट, तो ये हमने डिस्कस करी मध्य प्रदेश से न्यूज़। अब डिस्कस करते हैं महाराष्ट्र से, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर से क्या न्यूज़ है, ये क्यों ऑप्शन में है। देखिए, कोविड नाइन्टीन को फैलने से रोकने के लिए हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने अब उन लोगों के लिए एक रोक टोक अभियान चलाएगी जो मास्क नहीं पहनते। ऐप चयनित स्वैच्छिक, तो ये मोस्टली सिर्फ इतना रखना कि रो-, रोको टोको अभियान किसके द्वारा चलाया गया है, मध्य प्रदेश के द्वारा। और क्यों चलाया गया है? जो लोग मास्क नहीं पहनते उनके लिए चलाया गया है। ठीक है, और इसमें क्या करेंगे, जो सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनते और उनसे प्रति मास्क बीस रुपये की राशि वसूलेंगे। ठीक है, फाइन होगा बीस रुपये। ऑप्शन में जम्मू कश्मीर है, तो जम्मू कश्मीर से न्यूज़ है कि जम्मू कश्मीर और सर, जम्मू कश्मीर, जम्मू और कश्मीर सरकार ने केंद्र शासित प्रदेशों में पर्यटक को आने के लिए निर्देश जारी किए हैं। मतलब जितने टूरिज्म, जितने टूरिस्ट लोग हैं जो आना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, उन लोगों के लिए कुछ अब रूल्स एंड रेगुलेशंस, गाइडलाइंस जारी की गई हैं। ठीक है, इसने 14July 2020 को चरणबद्ध तरीके से पर्यटन क्षेत्र को खोलने का निर्णय लिया है। पहले चरण में पर्यटन केवल हवाई मार्ग जाने वाले, हवाई मार्ग से आने वाले तक सीमित रहेगा। तो फर्स्ट टाइम पे सिर्फ वही अलाउड होंगे जो बाय एयरपोर्ट इंटरनेशनल बाउंड्री से आ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हाल ही में यूपी न्यूज़ में क्यों है, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के विश्वविद्यालयों में अगले शैक्षणिक स्तर की शुरुआत के संबंध में नए निर्देशक जारी किए हैं। कैसे निर्देशक जारी किए हैं? स्नातक कक्षाओं में प्रवेश प्रतिक्रिया, सॉरी, स्नातक कक्षाओं में प्रवेश प्रक्रिया सितंबर से शुरू होगी और प्रथम स्नातक के लिए कक्षा, कक्षाएं 1 अक्टूबर 2020 से शुरू होंगी। ठीक है, सभी पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज, सभी पोस्ट ग्रेजुएशन कक्षाएं 1 नवंबर से शुरू होंगी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारत की पहली ई लोक अदालत किस राज्य में शुरू हुई है? तो हाल ही में भारत की पहली ई लोक अदालत छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू हुई है। ठीक है, भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन हुआ है। 11 जुलाई 2020 को छत्तीसगढ़ में एक ई लोक अदालत का आयोजन किया गया है। लंबित मामलों को तेज़ी से निपटाने के लिए ई लोक अदालत देश में इस तरह के पहले प्रयास के रूप में उद्धृत किया गया है। ठीक है, बाकी अगर हम डिस्कस करें छत्तीसगढ़ तो इस क्वेश्चन का आंसर है, बट अगर हम डिस्कस करें गुजरात को, राजस्थान को, तो देखिए हाल ही में गुजरात से दो लोगों की मृत्यु हुई है, निधन हुआ है। किस किस का? वयोवृद्ध गुजराती पत्रकार, स्तंभकार, लेखक और राजनीतिक विश्लेषक कौन थे? नागिन दास सांघवी का जुलाई 2020 में सूरत में निधन हो गया। श्री सांघवी को वर्ष 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने महात्मा गांधी, गुजरात और अन्य विषयों पर कई पुस्तकें लिखी हैं। ठीक है, ये पहले थे। जो दूसरे व्यक्ति जिनका हाल ही में निधन हुआ है जो कि गुजरात से हैं, तो प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट अवध बिन हसन जामी, अवध बिन हसन जामी का जुलाई 2020 में निधन हो गया। लोकप्रिय रूप से जामी के रूप में जाना जाता, उन्होंने दो दशकों से प्रमुख गुजराती दैनिक समाचार पत्रों और समाचार पत्रिकाओं में अपने कार्यों को नियमित रूप से प्रकाशित किया है। ठीक है, let's move on the question number fifth. Singrauli हाल ही में शीर्ष प्रदर्शन करने वाली इकाई बन गई है। यह किसकी इकाई है? देखो सिंगरौली एक इकाई है और किसकी इकाई है? यह है एनटीपीसी की। इसके बारे में बात करते हैं। देखो ये एनटीपीसी से दो न्यूज़ है Current Affairs में। पहली न्यूज़ कि एनटीपीसी की सिंगरौली इकाई शीर्ष प्रदर्शन करने वाली इकाई बन गई है। एनटीपीसी क्या है? राष्ट्रीय थर्मल पावर कॉरपोरेशन की सिंगरौली इकाई वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही में देश में शीर्ष प्रदर्शन करने वाली इकाई के रूप में उभरी है। ठीक है, एनटीपीसी सिंगरौली सबसे पुरानी इकाई है और एनटीपीसी लिमिटेड का एक प्रमुख बिजली घर है। ठीक है, ये है फर्स्ट न्यूज़ एनटीपीसी से। एनटीपीसी से जो सेकंड न्यूज़ है वो ये है, एनटीपीसी लिमिटेड को पुरस्कार मिला है। ठीक है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को अभी हाल ही में एनटीपीसी लिमिटेड ने प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability award 2019 जीता है। ठीक है, ये outstanding accomplishment in corporate excellence श्रेणी के तहत प्रदान किया जाता है। ठीक है, सो कौन सा अवार्ड मिला है? C I I I T C sustainability award मिला है 2019 का, और ये outstanding accomplishment in corporate excellence श्रेणी के द्वारा प्रदान किया गया है। So we have discuss NTPC. Now let's discuss another options like RCF, DCGI, आयकर विभाग, ये सब क्या है और मैंने इनको क्यों ऑप्शन में ले रखा है। तो देखिए ये भी Current Affairs की न्यूज़ से ही हैं।
देखिए, आयकर विभाग हाल ही में न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि आय आयकर विभाग ने बैंकों और डाकघरों के लिए एक नई कार्य क्षमता की सुविधा प्रदान की है। इसके तहत वह आयकर रिटर्न की गैर फाइलर के मामले में 20 लाख रुपए से अधिक की नकद निकासी पर टीडीएस की प्रयोज्यता दर का पता लगा सकते हैं और आयकर रिटर्न फाइल करने वाले के मामले में एक करोड़ रुपए से अधिक का हो सकता है। ठीक है, बात करें कि आ, हाल ही में, जस्ट अ मिनट, डीसीजीआई ने कोविड रोगियों के लिए इटोलिजुमाब, what इटोलिजुमाब को दे दी मंजूरी। क्या है इटोलिजुमाब? देखो, drugs controller general of India, ये है डीसीजीआई की full form. Drugs controller general of India ने कोविड नाइन्टीन के मरीजों के लिए गंभीर तीव्र श्वसन संकट सिंड्रोम के लिए प्रतिबंधित आपातकालीन उपयोग के लिए इटोलिजुमाब को मंजूरी दे दी है। सो ये याद रखना। नेक्स्ट देखिए, आरसीएफ क्या है? आरसीएफ ने पेश किया हैंड क्लीनिंग क्लीजिंग जेल, राष्ट्रीय रसायन और उर्वरक लिमिटेड, राष्ट्रीय रसायन और उर्वरक लिमिटेड ने एक त्वचा के अनुकूल मॉइस्चराइजर आधारित hand cleansing gel RCF safe रोला की शुरुआत की है। जेल में आइसोप्रोपाइल अल्कोहल और एलोवेरा का अर्क होता है। ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट है। तो हमने आरसीएफ डिस्कस करा, एनटीपीसी डिस्कस कर लिया, डीसीजीआई डिस्कस कर लिया, आयकर विभाग डिस्कस कर लिया। अब let's move on the one liner current affairs. देखिए, वन लाइनर में आज कुछ खास है नहीं। भारतीय सेना को मजबूत करने के लिए हाल ही में यूएवी रेवेना कहाँ से, यूएसए से, और स्पाइक जुगनू स्पाइक जुगनू इसराइल से, ये दोनों वेपन खरीद रहे हैं हम। ठीक है, हमारी भारतीय सेना को मजबूत करने के लिए। अभी हाल ही में एंड्रेजेज डूडा पोलैंड के राष्ट्रपति चुने गए, पहले भी यही थे, फिर से ये दोबारा जीत गए हैं। ठीक है, और 2030 तक होगा Railway 100% विद्युतीकरण। भारतीय Railway डीजल के स्थान पर 100% विद्युतीकरण वाला विश्व का सबसे बड़ा Railway होगा। Railway मंत्री पीयूष गोयल ने उम्मीद जताई है कि यह 2030 तक 100% स्वच्छ ऊर्जा से चलने वाला विश्व का पहला ग्रीन Railway होगा। ठीक है, हाल ही में अटल इनोवेशन मिशन ने लॉन्च किया एक मॉड्यूल। अटल इनोवेशन मिशन ने एक मॉड्यूल लॉन्च किया है। क्या है मॉड्यूल? देखो, नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन, ये जो अटल इनोवेशन मिशन है ये किसके द्वारा जारी किया गया था? नीति आयोग द्वारा। तो देश भर के स्कूली बच्चों के लिए ATL app development module launch किया है। क्या है ये? ये एक ऑनलाइन कोर्स है जो पूरी तरह से निःशुल्क है। छः परियोजना आधारित शिक्षण मॉड्यूल और ऑनलाइन मेंटरिंग स्तरों के माध्यम से युवा नवप्रवर्तक विभिन्न भारतीय भाषाओं में मोबाइल ऐप बनाना सीख सकते हैं और अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर सकते हैं।
नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अकॉर्डिंग आवंटित हुआ एक लाख उनतालीस उनतालीस हज़ार मीट्रिक टन का खाद्यान्न, ठीक है। सो मीट्रिक टन का इतना खाद्यान्न राज्यों द्वारा ले लिया गया है, ठीक है। देखिए, भारत की 2018 की बाघ जनगणना ने एक रिकॉर्ड बनाया है। क्या रिकॉर्ड बनाया है? अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2018 के चौथे चक्कर में विश्व के सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन्य जीव सर्वेक्षण के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में प्रवेश किया है, ठीक है। नवीनतम जनगणना के अनुसार देश में अब अनुमानित दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ हैं। इस संख्या के साथ भारत में वैश्विक बाघों की आबादी का लगभग पचहत्तर परसेंट हिस्सा भारत बाघों की संख्या की दोगुनी करने में अपना संकल्प को पूरा कर चुका है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो सकता था बट मैंने उसको बनाया नहीं। हाल ही में 12 जुलाई को मनाया गया है मलाला दिवस, ठीक है। मलाला मलाला दिवस, देखो मलाला कौन थी? इन्होंने लड़कियों की शिक्षा और सार्वजनिक रूप से वकालत करने के बाद 9 अक्टूबर 2012 को मलाला को तालिबान बंदूकधारियों ने सिर पर गोली मार दी थी। तो इन्होंने क्या किया था, जो महिलाएं बच्चे हैं उनके राइट्स के लिए, उनकी एजुकेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा स्टेप उठाया था। 2012 में उन्हें पाकिस्तान सरकार द्वारा पहले राष्ट्रीय युवा शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और वो सबसे छोटी उम्र की हैं जिनको ये शांति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। हाल ही में लुइस हैमिल्टन ने जीती स्टायरिन ग्रैंड प्रिक्स। तो मर्सिडीज़ के ड्राइवर लुइस हैमिल्टन ने स्टाइलिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 को जीत लिया है। उनकी ये करियर की 85वीं जीत थी और वाल्टेरी बोटास दूसरे स्थान पर रहे, जबकि मैक्स वर्स्टापेन तीसरे स्थान पर रहे। इंपॉर्टेंट है, घटी कोविड नाइन्टीन दवा की कीमत। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स ने हल्के के माध्यम से कोविड नाइन्टीन के रोगियों के इलाज के लिए ब्रांड नाम फेबिफ्लू के तहत अपने एंटीवायरल दवा, कौन सी है दवा, फेविपिरविर की कीमत 27% घटाकर पचहत्तर रुपये प्रति टेबलेट कर दी गई है, ठीक है। सो ये थे आज के important current affairs. I hope so आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, Current Affairs समझ में आ रहे होंगे। Thank you so much for watching this video. Have a nice day.